एक बार एक सनकी दोपहर में छोटे मुसाफिर ने अपने कमरे के कोने में एक जादुई दरवाज़ा दरियाफत किया। जैसे ही घड़ी ने खेल का वक्त बजाया, दरवाज़ा खुला, जिससे Toyland के एक शानदार रास्ते का पता चलता है, एक ऐसा दायरा जहां खिलौनों की जान आ गई। Tiny Traveler ने अपने पहले कदम Toyland में डाले,
जिसका इस्तकबाल टम्बल्स नामी एक जिंदा टेडी बियर ने किया, जिसने जादुई जंगलात की कहानियां काता और चमकती झीलें। प्ले रूम एक दिलकश मंजर में तब्दील हो गया, जहां आलिशान पहाड़ ऊंचे खड़े थे और कैंडी रंग की नदियां खुशी से बह रही थीं। इस मुतहर्रिक वंडरलैंड में गड़िया खूबसूरती से चल रही थी।
इनके चैनी मिट्टी के बर्तन के चेहरे खुशी से चमक रहे थे। नट क्रैकर प्रिंस ने Tiny Traveler को खूबसूरती के रक़्स के जरिए आगे बढ़ाया, जबकि शरारती विंड अप खिलौने चारों तरफ घूम रहे थे, जिसने जादुई तमाशे में सनसनी का एक लम्स शामिल किया। जब वो Toyland में गहरे सफ़र कर रहे थे, Tiny Traveler का सामना पजल पीपल से हुआ,
जो कि पहेली के टुकड़ों की एक जमायत है, जिन्होंने टीम वर्क की अहमियत सिखाई और इस वक्त भी जब चीजें पेचीदा लग रही थीं, खिलौना सिपाही लंबे लंबे खड़े थे, अपने हम आहंग मार्चों में लचक और इत्तिहाद का मुजाहिरा कर रहे थे। Toyland कार्निवाल के दरमियान नन्हे मुसाफिर ने ख्वाबों के कैरोसल से ठोकर खाई।
मेरी गो राउंड पर हर सवारी ने मुख्तलिफ दायरों की नकाब कशाई की, खलाई खिलौनों की चमकती हुई कहकशां से लेकर आबी अजायबात की पानी के अंदर की दुनिया तक। Tiny Traveler ने करूसल की मुहिम जुई की खुशी का तजर्बा करते ही हंसी गूंजी। Toyland के कल्ब में Tiny Traveler की मुलाकात हारमोनी नामी एक अक्लमंद बूढ़े घोड़े से हुई।
नर्म आवाज के साथ हारमोनी ने ऐसी धुनें शेयर की जो खिलौनों की बादशाही में गूंजती थीं। Tiny Traveler को वो हम आहंगी सिखाती थी जो तनव्वो में पाई जाती है। शरारती जैक इन दी बॉक्स ने अपने आप को छोड़ा हुआ महसूस करते हुए एक चंचल जादू कास्ट किया, जिससे एक आर्जी हंगामा बरपा हो गया।
Tiny Traveler ने सीखे हुए इसबाक को याद करते हुए खिलौनों को इकट्ठा किया, अफरातफरी को इत्तिहाद की सिम्फनी में बदल दिया। जैसे जैसे तुलुआ फज्र करीब आया, जादुई दरवाजे ने नन्हे मुसाफिर को हकीकी दुनिया में वापस आने का इशारा किया। Toyland ने अलविदा कहा, जब भी प्ले टाइम बुलाया गया तो जिंदा होने का वादा किया। Tiny Traveler वापस आए, उनका दिल पुरफ्तन टॉयलैंड मुहिम की कहानियों से भरा हुआ था। अखलाक। टॉयलैंड में Tiny Traveler ने सीखा कि खिलौनों की दुनिया में भी हर एक के पास सुनाने के लिए एक कहानी होती है और इत्तिहाद सबसे ज़्यादा जादुई मुहिम जुई पैदा करता है।